आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये बहुत ही टेस्टी और एकदम चटपटी katori chaat की रेसिपी, जिसका नाम सुनते ही सबके मुंह में पानी आ जाता है। और आज के इस katori chaat को ना हम ब्रेड के साथ बनाएंगे और वो भी बिना कुछ फ्राई किए सिंपल बेक करेंगे, और वो भी अपने होममेड अवन यानी कि कढ़ाई में। और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बाहर से एकदम क्रिस्पी रहेगी और अंदर से चटपटे चाट के फ्लेवर्स बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आपको। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट से इसकी रेसिपी को शुरू करेंगे। तो इस चाट को बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी कटोरी यानी कि टोकरी बनाएंगे, जिसको मैं बनाऊंगी आज ब्रेड के साथ। तो इसके लिए मैंने ये ब्राउन ब्रेड ली है, आप वाइट ब्रेड भी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले इस ब्रेड की ये जो साइड्स है ना, इसे हम निकाल देंगे। अच्छा, इन साइड्स को आप फेंकिएगा नहीं, इसको आप ग्राइंड करके इसके ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं और बाद में किसी भी स्नैक्स में यूज़ हो सकते हैं ये। तो बस इसी तरह से बाकी की सारी स्लाइसेस की साइड्स को निकाल देंगे। और इसके बाद अब हम सबसे पहले अपने होममेड अवन यानी कि कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए ना कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेकर इसमें नमक डाल लेंगे। ये नॉर्मल रेगुलर वाइट वाला नमक है। और फिर इसमें एक स्टैंड रख के इसे ऊपर से ढक देंगे और मीडियम फ्लेम के ऊपर इस कढ़ाई को ना 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और इसके बाद अब हमने ये जो स्लाइसेस की साइड्स रिमूव की थी, इसमें से एक एक स्लाइस लेते जाएंगे और इसे ना हम हल्का हल्का सा बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। आप देख रहे हैं कि बिल्कुल हल्का सा ही बेला मैंने इसे। तो बस इस तरह से हल्का सा बेलने के बाद अब हम इस स्लाइस के ऊपर ना दोनों तरफ पे थोड़ा थोड़ा सा Butter लगा देंगे। मैंने यहाँ पे ये मेल्टेड Butter लिया है, आप इसकी जगह वैसे इसमें Oil या देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से ये ब्रेड स्लाइस को तैयार करने के बाद अब हम कोई भी कपकेक मोल्ड ले लेंगे। मेरे पास आज ये सिलिकॉन वाला था, आप चाहो तो इसकी जगह एल्यूमिनियम कपकेक मोल्ड भी यूज़ कर सकते हो, या फिर अगर इस तरह के कपकेक मोल्ड नहीं है आपके पास तो आप घर की कोई भी नॉर्मल छोटी सी कटोरी ले लीजिए, स्टील की या फिर एल्यूमिनियम की, और इन छोटी छोटी कटोरियों में भी आप अपनी इन टोकरियों को बना सकते हैं। तो चलिए अब इसके बाद ये जो ब्रेड हमने तैयार की थी इसे अब हम डालेंगे अपने इस मोल्ड में। तो इसके लिए इसे ना दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड कर देंगे ताकि इसे इस मोल्ड में डालना ईजी हो। और इसके बाद ये जो साइड्स हैं इसे हल्का हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये थोड़ी सील हो जाए। तो बस हमारी ये एक टोकरी तैयार है। इसी तरह से बाकी की सारी Bread slices को डाल देंगे इस मोल्ड में। तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। इसके बाद अब हमने ये जो कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी थी, अब ये भी बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गई है। तो केयरफुली इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढककर मीडियम फ्लेम के ऊपर इसे बेक करेंगे तकरीबन 7 से 8 मिनट तक, या तब तक जब तक ये जो ब्रेड है ना ये एकदम अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। और अगर आप इसे अवन में बेक करना चाहते हैं तो आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर तकरीबन 5 से 7 मिनट तक बेक करना है, या तब तक जब तक कि ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। तो इसे रखे हुए मुझे तकरीबन 8-9 मिनट हुए हैं और आप देख रहे हैं कि ब्रेड कितने अच्छे से क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन हो गई है ये। अगर आप चेक करेंगे ना तो ब्रेड एकदम क्रिस्पी हो गई है। तो बस इस मोल्ड को अब हम निकाल लेंगे और इसी के साथ हमारी ये ब्रेड की कटोरी यानी कि ये टोकरी बिल्कुल तैयार है। और क्योंकि ब्रेड बेक हो गई है तो इसलिए इसने अपनी शेप भी होल्ड कर ली है और आप देख रहे हैं कि कितनी क्यूट लग रही है ये देखने में, और टेक्सचर में ये एकदम क्रिस्पी बनती हैं।
और इन टोकरियों को ना आप पहले से भी बनाकर रख सकते हैं, तो कुछ देर पहले आप इसे बना लीजिए और जब भी आपके मेहमान आए आपको इसको सर्व करना है, आप इसमें चाट का मिक्सचर डालिए और इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए ये कटोरी तो हो गई तैयार। अब हम इससे बनाएंगे आज की अपनी ये कटोरी चाट। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपनी ये कटोरी यानी कि टोकरी लेंगे। और वैसे तो ये चाट है और हर कोई अपने अपने स्टाइल से ही बना लेगा इसे, बट मैं आज आपको दिखाती हूँ कि मैं आज इसे कैसे सर्व कर रही हूँ। तो इसके लिए ये कटोरी लेकर इसमें मैंने सबसे पहले डाला थोड़ा सा उबला हुआ आलू, साथ में थोड़े उबले हुए चने रखे थे मेरे पास, वो भी डाल देंगे हम इसमें। और साथ में मैंने डाला अनार, फिर ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा Chat masala, काला नमक, भुना जीरा पाउडर और इसके ऊपर अब डालेंगे थोड़ी सी दही। और इस दही में ना मैंने हल्की सी पिसी हुई चीनी मिक्स की थी। इसके ऊपर से डाली इमली की खट्टी मीठी चटनी और साथ में हरी चटनी भी डाल देंगे। और फिर से इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा Chat masala, थोड़े अनार के दाने रख देंगे, साथ में रखेंगे थोड़ा बारीक कटा हुआ प्याज। और फिर इसके ऊपर मैं फिर से दही की एक लेयर डाल रही हूँ और साथ में डालेंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी, हरी चटनी और फिर फाइनल गार्निशिंग के लिए थोड़े से अनारदाना, थोड़ा धनिया पत्ता और साथ में डालेंगे थोड़ा सा इस तरह से जूलियंस में कटा हुआ चुकंदर। और इसके ऊपर से डाल रही हूँ मैं थोड़ी सी ये आलू Bhujiya. मेरे पास आलू Bhujiya थी, आपके पास सेव हो तो वो भी यूज़ कर सकते हो आप। और फाइनली इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा Chat masala. तो बस इसी के साथ तैयार है हमारी ये बहुत ही क्यूट यमी चटपटी सी कटोरी चाट। आप देख रहे हो कि कितनी यमी लग रही है ये देखने में। इसमें चटपटे से चाट के फ्लेवर्स हैं और साथ में ये क्रिस्पी ब्रेड बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है ये। और इस चाट के लिए हमने किसी चीज़ को फ्राई भी नहीं किया है, सिंपल सा बेक करके बनाया है इसे, और वो भी कढ़ाई में। तो टेस्ट के साथ साथ ये आपके लिए गिल्ट फ्री भी रहेगी। तो एंजॉय करिए इस चटपटी सी कटोरी चाट को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। और हाँ, मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा और पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये कटोरी चाट पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।